चुनावी सरगर्मियों को लेकर आज बात कर रहे हैं, राजस्थान की राजनीति को लेकर बात कर रहे हैं, सियासत में क्या कुछ चल रहा है। टिकट वितरण दोनों ही पार्टियों का पूर्ण होने वाला है, लिस्ट कभी भी आ सकती है दोनों ही पार्टियों की। हालांकि एक बीजेपी पार्टी की एक टिकट जारी हो चुकी है 41 लोगों की, लेकिन एक लिस्ट जारी होते ही जनता कह रही है ट्रेलर देखा है अभी, पिक्चर अभी बाकी है। पिक्चर कितनी बाकी है पता नहीं, लेकिन ट्रेलर से तो पिक्चर का पता लग गया, क्योंकि ट्रेलर आने के बाद, एक लिस्ट आने के बाद किस तरह से घमासान मचा हुआ है। बगावत आपने देखा होगा, जालोर के सांचौर में 7 जो मंडल अध्यक्ष हैं बीजेपी के, उन्होंने इस्तीफा भेज दिया। भरतपुर में भी नगर विधानसभा सीट पर हंगामा है, बगावत शुरू हो गई। बैर विधानसभा सीट पर भी इतना ज़्यादा अभी बगावत के स्वर सामने नहीं आए हैं। अब बात कर रहे हैं कि कांग्रेस की अभी एक भी सूची जारी नहीं हुई है, आने वाली है, बीजेपी की भी आने वाली है 41 के अलावा। फिलहाल फोकस करें हम भरतपुर विधानसभा सीट का। यह विधानसभा सीट से डॉक्टर सुभाष गर्ग जो एमएलए रहे आरएलडी और कांग्रेस के गठबंधन से, स्टेट मिनिस्टर भी वो रहे, और कहीं ना कहीं अब ये उम्मीद की जा रही है कि कांग्रेस और राष्ट्रीय लोकदल का गठबंधन इस सीट पर होने वाला है और डॉक्टर सुभाष गर्ग ही यहाँ से प्रत्याशी होंगे। बीजेपी से कौन होने वाला है, बीजेपी से कौन होने वाला है अभी कुछ कहा नहीं जा सकता, दावेदार तो बहुत हैं। कहा जा रहा है कि बीजेपी ब्राह्मण समाज को भी टिकट दे सकती है या फिर वैश्य समाज को भी टिकट दे सकती है। पूर्व जो विधायक रहे हैं दो बार लगातार बीजेपी से विजय बंसल, वो बर्खास्त थी, अभी उनकी एंट्री नहीं हुई है, तो इसलिए फिलहाल विजय बंसल बीजेपी से टिकट ले आएंगे ये कयास भी नहीं लगाए जा सकते। भजनलाल शर्मा जो प्रदेश महामंत्री हैं बीजेपी के, बताया जा रहा है कि उनको टिकट मिल सकती है, बीजेपी दे सकती है यहाँ से। इसके अलावा काफ़ी समय से जो मांग उठ रही है, क्योंकि भरतपुर सीट जो विधानसभा सीट है वो जाट बाहुल्य सीट है। जाट बाहुल्य इसलिए कहा जा सकता है क्योंकि सबसे ज़्यादा मतदाता जाट समुदाय के हैं, करीब 80,000 से ऊपर, 80 से 88,000 के बीच में है। अगर बीजेपी मतदाताओं की संख्या के आधार पर अगर टिकट देती है तो जाट समुदाय को टिकट शायद दे सकती है, जिसमें जो लाइन में है सबसे ज़्यादा दावेदार हैं वो उदय सिंह हैं, जो काफ़ी समय से मेहनत कर रहे हैं पार्टी के लिए और डिमांड कर रहे हैं टिकट के लिए। उनका एक लॉजिक ये भी है कि सबसे ज़्यादा जाट मतदाता हैं, मैं जाट समाज से ताल्लुक़ रखता हूं और जाट समाज चाहता है कि उनका विधायक बने, इसलिए बीजेपी से टिकट की मांग की जा रही है। तो हो सकता है अगर जाट समुदाय से टिकट देती है तो उदय सिंह को टिकट मिलने के चांस हो सकते हैं।
वैश्य समाज से अगर टिकट देती है तो विजय बंसल को शायद रिपीट इनको करना पड़ेगा, बर्खास्त है उनको पार्टी में लेना पड़ेगा, लेकिन फिलहाल ऐसे चांस नहीं लग रहे हैं। यश अग्रवाल है, ब्रजेश बहुत घूम रहे हैं, ब्रजेश अग्रवाल है, यश अग्रवाल को भी मिल सकती है अगर वैश्य पे ही वो दाव लगाती है बीजेपी, विजय बंसल को नहीं देती है तो। ब्राह्मण समाज को अगर देती है तो फिर भजनलाल शर्मा सर्वोप ऊपर है, सबसे ऊपर लिस्ट में आते हैं, उनको टिकट मिल सकती है। लेकिन ये कहा जा सकता है कि फिलहाल जो डॉक्टर सुभाष गर्ग हैं उनकी स्थिति जनता के मुताबिक इतनी मजबूत है कि बीजेपी को भी सोचना पड़ रहा है कि टिकट किसको दें, किस जाति के प्रत्याशी को दिया जाए जो डॉक्टर सुभाष गर्ग को हिट कर सके और लड़ाई लड़ सके। लेकिन फिलहाल डॉक्टर सुभाष गर्ग ने जो गैप, एक स्पेस, एक गैप लगा दिया है, पैदा कर दिया है विधानसभा क्षेत्र में, उस गैप को पाटना शायद बीजेपी के लिए मुश्किल प्रतीत हो रहा है फिलहाल, और उनके जो दावेदार माने जा रहे हैं उनसे भी संभावना कम की जा सकती है, क्योंकि डॉक्टर सुभाष गर्ग जनता के मुताबिक, ये हमारा कहना नहीं, जनता से जो बात करते हैं, डॉक्टर सुभाष गर्ग एक बहुत लोकप्रिय हो चुके हैं, बहुत ज़्यादा उन्होंने काम किए हैं, सभी जातियों के लोग उनको समर्थन करते हैं। इसलिए बीजेपी को भी टिकट वितरण से पहले ये तय करना होगा कि डॉक्टर सुभाष गर्ग को कौन व्यक्ति फाइट दे सकता है, उसको ही मैदान में उतारा जाए। दूसरी तरफ डी कुमेर की अगर बात करें विधानसभा की, विश्वेंद्र सिंह जो पूर्व राज परिवार से हैं, कांग्रेस से हैं, विधायक हैं, कैबिनेट मंत्री हैं, कहीं ना कहीं कांग्रेस उनको ही टिकट देने जा रही है। बीजेपी से जो डॉक्टर शैलेश सिंह हैं, जो दिगंबर सिंह थे, दिवंगत हो गए, उनके जो पुत्र हैं, उनको दूसरी बार रिपीट करने जा रही है बीजेपी, उनको टिकट मिल देगी ऐसा बताया जा रहा है। कांटे की टक्कर रह सकती रहेगी, क्योंकि 2018 के विधानसभा चुनाव में कांटे की टक्कर रही थी, 8000 से बीजेपी के जो प्रत्याशी थे डॉक्टर शैलेश सिंह वो चुनाव हारे थे। इस बार भी टक्कर बताई जा रही है, काफ़ी टक्कर होने की संभावना है। नगर विधानसभा की अगर बात करें तो बीजेपी ने अपना प्रत्याशी घोषित कर दिया, जवाहर सिंह बेड़म। वहाँ से अनीता सिंह जो दो बार बीजेपी के विधायक रही थी वो बागी हो गई हैं, उन्होंने निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। नईम सिंह फौजदार हैं जो 2018 के विधानसभा चुनाव में दूसरे नंबर पर आए थे, उन्होंने चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। और आज़ाद समाज पार्टी जो चंद्रशेखर आज़ाद की है भीम आर्मी की, उस पार्टी से चुनाव लड़ने जा रहे हैं। कांग्रेस की जहाँ तक टिकट की बात है तो लगता है जो पूरी उम्मीद बताई जा रही है कि जो वाजिब अली हैं, जो 2018 में बीएसपी से जीत कर आए थे और कांग्रेस में शामिल हो गए, कहीं ना कहीं कांग्रेस उन वाजिब अली को टिकट देने जा रही है, क्योंकि कांग्रेस के मुताबिक वाजिब अली एक मजबूत कैंडिडेट होंगे कांग्रेस के लिए। कामा की अगर बात करें तो कामा मुस्लिम बाहुल्य सीट है, वहाँ जाहिदा खान, उनके पिता तैयब हुसैन काफ़ी समय से विधायक रहे, मंत्री रहे, जाहिदा खान दो बार लगातार विधायक रह चुकी हैं, उनका होल्ड है इस परिवार का और जाहिदा खान को ही कांग्रेस टिकट देने जा रही है, इसकी संभावना पूरी बताई जा रही है। बीजेपी किसको देने जा रही है ये अभी समझ में नहीं आ रहा। बीजेपी को बताया जा रहा है कि बीजेपी वहां से किसी भी वैश्य समाज के व्यक्ति को मैदान में उतार सकती है। मुस्लिम समुदाय को बीजेपी वोट टिकट शायद नहीं देने जा रही है। यही वजह है कि किसी न किसी वैश्य समाज के व्यक्ति को वहां उतारा जा सकता है जाहिदा खान के सामने। लेकिन जाहिदा खान सब इस सीट पर सबसे ज़्यादा मुस्लिम बाहुल्य सीट है, सबसे ज़्यादा मतदाता मुस्लिम है और मुस्लिम मतदाता सपोर्ट करते हैं डायरेक्ट जाहिदा खान को, तो इसलिए बीजेपी के लिए भी वहाँ बड़ी मुश्किल पैदा होने वाली है, क्योंकि 2018 के चुनाव में भी मुश्किल पैदा हो गई थी। जो जवाहर सिंह वेडम जिनको नगर से बीजेपी टिकट दिया, पहले वो वहाँ लड़े थे, 40,000 वोटों से जाहिदा खान ने उनको हराया था। अब बीजेपी भी वहाँ चिंतित है कि ऐसे किस प्रत्याशी और समुदाय के प्रत्याशी को टिकट दी जाए जो जाहिदा खान को टक्कर दे सके, लेकिन फ़िलहाल तो ऐसा दिखाई नहीं दे रहा है जो जाहिदा खान को टक्कर वहाँ देने की स्थिति में हो। लेकिन डिपेंड करता है कि बीजेपी किसको प्रत्याशी बनाती है और उसका बैकग्राउंड क्या है, वो क्या मजबूत है क्षेत्र में, क्या उसने 5 साल काम किया, वो देखने वाली बात है कि उसके बाद ही पिक्चर सामने आ पाएगी। नदबई की अगर हम बात करें विधानसभा की, तो नदबई को हम पहले से ही आपको बार बार बता रहे हैं कि पूरे राजस्थान में बीजेपी को सिर्फ एक ही सीट बड़ी आसानी से लगती है, नदबई, क्योंकि वहाँ जो विधायक है कांग्रेस के जोगेंद्र सिंह अवाना, उनके खिलाफ 5 वर्ष से लगातार जो माहौल रहा है, नाराज़गी रही है, भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं और ये नारे लगते हैं कि गो बैक अवाना, अवाना को रवाना करना है। तो कहीं ना कहीं बीजेपी जो पूर्व राज परिवार है उसकी सदस्य हैं कृष्णेंद्र कौर दीपा, उनको टिकट देने जा रही है, पूरी उम्मीद की जा रही है, क्योंकि कृष्णेंद्र कौर दीपा लगातार 3 बार से विधायक हैं और 2018 के विधानसभा चुनाव में जब कई सारे जाट लड़ गए थे, उनके खिलाफ नाराज़गी जाट समुदाय में थी, जब भी कृष्णेंद्र कौर दीपा महज 3100 मतों से चुनाव हारी थी। इसलिए बीजेपी को लगता है कि सबसे ज़्यादा मजबूत अगर कोई कैंडिडेट है उनके पास तो वो कृष्णेंद्र कौर दीपा है, जो राज परिवार की हैं और वो चुनाव जीत सकती हैं, इसलिए उनको मैदान में उतारा जा रहा है। कांग्रेस से तो सीधा रिपीट शायद उम्मीद की जा रही है कि जोगिंदर सिंह अवाना को ही कांग्रेस अपना प्रत्याशी बनाने जा रही है। बीएसपी से भी वहां उतर चुके हैं, लेकिन बीजेपी के लिए बड़ी आसान सीट समझी जा रही है नदबई विधानसभा सीट। इसके अलावा अगर बात करें वैर विधानसभा सीट की, तो वहां से बीजेपी ने अपना प्रत्याशी घोषित कर दिया है। 2 बार सांसद रह चुके हैं, विधायक रह चुके हैं बीजेपी के बहादुर सिंह कोहली। बहादुर सिंह कोहली को प्रत्याशी बनाया गया है। बहादुर सिंह कोहली 2013 में भी चुनाव जीते थे, लेकिन 14 में उनको सांसद का चुनाव लड़ा दिया था और वो सांसद बन गए थे। उसके बाद फिर वो लड़े नहीं, बैठे रहे।
और भजनलाल जाटव को जो कांग्रेस के फिलहाल विधायक हैं, पीडब्ल्यूडी मंत्री हैं, बताया जा रहा है कि भजनलाल जाटव को ही कांग्रेस अपना प्रत्याशी बनाने जा रही है। उनके अलावा कोई प्रत्याशी वहाँ है नहीं, तो भजनलाल जाटव सिटिंग विधायक भी हैं, इसलिए कांग्रेस भजनलाल जाटव को ही टिकट देने जा रही है। बीजेपी दे ही चुकी है, लेकिन वहाँ पे भी कांग्रेस के लिए रास्ता बड़ा आसान नहीं बताया जा रहा है। उसकी वजह यह है कि भजनलाल जाटव जो मंत्री हैं उनके खिलाफ काफ़ी आक्रोश है। जैसे नदबई में आरोप लगाए थे कांग्रेस विधायक के लगते रहे हैं, वैसे ही भजनलाल जाटव पर भी वहाँ के इलाके के लोग आरोप लगाते रहे हैं। कहीं ना कहीं बीजेपी और कांग्रेस दोनों की जो प्रत्याशी हैं वो एक तरह से साफ साफ नज़र में आ रहे हैं। रही बयाना विधानसभा सीट की अगर बात करें तो एससी के लिए रिजर्व है ये सीट। सचिन पायलट जब आए थे 2018 में विधानसभा चुनाव में तो अमर सिंह जाटव को खड़ा किया था और चुनाव जीत गए थे। सचिन गुर्जर बाहुल्य इलाका है ये पूरी सीट और सचिन पायलट का यहाँ काफ़ी क्रेज है, उनका सिक्का चलता है। अब बताया जा रहा है कि अमर सिंह जाटव को चेंज किया जा सकता है, उनको टिकट नहीं दी जा सकती, कोई नया प्रत्याशी कांग्रेस ला सकती है। किसको लाएगी वो तो समय बताएगा, लेकिन कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि सचिन पायलट का आदमी है इसलिए टिकट शायद उसको रिपीट कराई जाएगी अमर सिंह को। लेकिन लोग कहते हैं कि अमर सिंह का जीतना बड़ा मुश्किल है, इसलिए कांग्रेस सोच रही है कि प्रत्याशी चेंज किया जाए। रही बीजेपी की बात तो सांसद हैं भरतपुर से रंजीता कोहली जो बयाना की रहने वाली हैं, वो भी टिकट की डिमांड कर रही हैं। तो बताया जा रहा है कि बीजेपी प्रायोरिटी में अगर रंजीता कोहली टिकट मांग रही हैं तो रंजीता कोहली को बीजेपी अपना उम्मीदवार बयाना से बना सकती है। बच्चू अगर रंजीता कोहली को नहीं बनाते हैं तो बच्चू बंसीवाल को वहां से टिकट मिल सकती है दूसरे नंबर पर। और जो ऋतु बनावत हैं, जो जिलाध्यक्ष हैं ऋषि बंसल बीजेपी के भरतपुर के, उनकी जो पत्नी है ऋतु बनावत दो बार चुनाव लड़ चुकी हैं, एक बार इंडिपेंडेंट एक बार बीजेपी से, और दोनों ही चुनाव मात्र महज 5 और 6 हज़ार मतों से वो चुनाव हारी थी, ज़्यादा गैप नहीं था। इसलिए जो ऋतु बनावत हैं बीजेपी प्रेसिडेंट जिले की ऋषि बंसल, उनकी जो पत्नी है ऋतु बनावत, वो चुनाव जरूर लड़ेंगी, निर्दलीय लड़ेंगी, वो लड़ने जा रही हैं, वो घोषणा भी कर चुकी हैं और 5 वर्ष से लगातार तैयारी भी कर चुकी हैं। अगर ऋतु बनावत निर्दलीय चुनाव लड़ती हैं तो फिर बीजेपी के लिए राह बड़े कांटे भरी हो जाएगी, तो कांग्रेस कहीं ना कहीं वह फ़ायदा उठाने की स्थिति में हो सकती है। ये भरतपुर ज़िले का समीकरण जो कहता है। धौलपुर की अगर बात करें, धौलपुर से जो शोभा रानी कुशवाहा हैं वो बीजेपी से जीती थी उपचुनाव में, लेकिन उसके बाद कांग्रेस में शामिल हो गई। बताया जा रहा है कि कांग्रेस शोभा रानी को अपना उम्मीदवार बना सकता है वहाँ से। बीजेपी किसको बनाएगा वो अभी पता नहीं है।
पिक्चर सामने है, अभी आएगी, क्योंकि टिकट वितरण की अभी लिस्ट जारी होनी है बीजेपी की और कांग्रेस की, तो उसके बाद स्थिति क्लियर हो पाएगी। तो ये कहा जा सकता है कि फ़िलहाल पूर्वी राजस्थान में ज़्यादा सीटों पर बीजेपी ने अपने प्रत्याशी घोषित नहीं किए हैं, करने वाले हैं। कांग्रेस ने किसी को ही नहीं किया है। कांग्रेस का बताया जा रहा है जो सिटिंग विधायक हैं उनको ही तवज्जो दी जाएगी, उनको ही दोबारा से चुनाव मैदान में उतारा जाएगा। लेकिन इतना ज़रूर है, ईआरसीपी मुद्दा भी काफ़ी हावी रहता है, लेकिन ईआरसीपी जो मुद्दा है वो राजनीतिक मुद्दा बन के रह जाता है, आम जनता के बीच में वो नहीं पहुंच पाया है। कांग्रेस की क्या कमी रही जो जनता तक नहीं पहुंचा पाए अगर, लेकिन इतना ज़रूर है ईआरसीपी भी एक मुद्दा चुनाव में रहेगा, हावी रहेगा। ये भी एक सवाल उठेगा कांग्रेस के खिलाफ, बीजेपी के खिलाफ। ये कहा जा सकता है और कहने में कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी कि फ़िलहाल जो बीजेपी ने टिकट वितरण किया है उसके बाद बगावत जिस तरह से धरातल पर सामने आ चुकी है पार्टी के अंदर, बताया जा रहा है कि कांग्रेस की एक लिस्ट आने दो, उसमें भी इसी तरह की बगावत शुरू हो जाएगी। यानी इसका मतलब तो ये हुआ बीजेपी और कांग्रेस दोनों में ही बगावत शुरू हो जाएगी।